तो कि अगरांब को एक फेसबूक यूजर हो तो यह वीडियो के मैं आपको बताने वाला हूं अगर आपकीसीबूक के अंदर वी यह वाला पीचर नहीं आ रहा है जिसके बमीदियो को यहां पर देखते हैं जो watch वाला एक option होता है जो कि आपको यहां पर बीच में नजर आ रहा है इस पर में click करके ऴस दिखा देता हूं कर देख presses haga यहां पर आप देख सकते हूं कर धिए यहां पर आने के बाद में हम कोई इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपनी Facebook के अंदर इस option को इनेबल कर सकते हो और उसके बाद में आप यहाँ पर अपनी वीडियो को देख पाएंगे तो गाई इस बहुती सिंपल है आप यहाँ पर अपनी Facebook की सेटिंग में जाएंगे वहाँ पर जाने के बाद में आप इसको इनेबल कर सकते हो तो आपको कैसे करना होगा तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जाननीचे मेरा नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं शाहिद SS YouTube चैनल चैनल पर नहीं हो तो बैस चैनल को सब्सक्राइब करके आपको जो है सेटिंग वाला ओप्शन जो है इसको जो है ऑप्शन को यहां से ओपन कर देना है जैसे आप सेटिंग वाले पर किलिक करोगे यहां पर फिर से आपको यहां पर एक सेटिंग नजर आएगी इस पर किलिक कर देना है सेटिंग पर किलिक करने के बाद में स्क्रोल करके थोड़ा सा आपको यहाँ पर नीचे आ जाना है यहाँ पर आपको एक option देखने को मिलेगा shortcut bar इस वाले पर आपको यहाँ पर किलिक कर देना है जैसे आप इस पर किलिक करोगे तो आपको देखे यहाँ पर यह watch वाला option यह जो features है watch वाला यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा तो आपको यहाँ पर आकर की check यह करना है कि आपका यह enable हो रहा है यह फिर disable हो रहा है मतलब कि आपको यहाँ पर देखना है कि यह जो नीचे वाला option है इसको यहाँ से इस तरह से बंतों नहीं किया हुआ है अगर आपको पता नहीं है और यहाँ से बंतों हो रहा है तो आपको यह option है यह फीचर से आपको बाहर आपकी Facebook पर दिखाई नहीं देगा तो यहाँ पर से आपको आगर के चेक करना है कि यह यहाँ पर on है या फिर off है अगर आपको लगता है कि यह off हो रहा है तो आपको कुछ इस तरह से इसको यहाँ से on कर लेना है ओन करने के बाद में यहाँ पर आप जैसे back आएंगे बेक आने के बाद में आप यहाँ पर Facebook में बाहर आ जाएंगे और इसको थोड़ा सा इस तरह से refresh करेंगे अगर आपको ऐसा लगता है उसको on करने के बाद भी हमारा जो हमने refresh किया और तब भी नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है आपको जो है mobile की setting में जाना है यहां से back होकर के देख लेना है Facebook को, तो यहां से मैंने जैसे Apps पर किलिक किया, अभी थोड़ी सी loading हो रही है, उसके बाद में मेरे वो सारी application यहां पर open हो जाएंगी, देखे यह हो चुकी है, यहां पर हमें जो है देख लेना है Facebook को, यह हमारी Facebook है, इसको open कर लेना है, अब यहां पर आप देख कर लेना है, clear data, clear cache करने के बाद में, यहां पर आपको जो है, अब बी सर्च करना है, अब बी सर्च करने के बाद में, आपके सामने जो है Facebook इस तरह से आजाएगी, इसका update आया हुँआ आपको मिलेगा, तो इसको जो है update कर लीजेगा, अगर update नहीं मिलता है, तो कोई बात नहीं है, इसको update करने के बाद में, आपको क्या करना है, फोन को restart कर देना है, एक बार यहाँ से power BOB button यहाँ पर देख सकते हो, इसपर जैसे आप यहाँ पर किलिक करोगे, तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आजाएगा, और restart पर जैसे आप यहाँ पर किलिक करोगे, तो आप का फोनों का वो restart हो जाएगा restart होने के बाद में आप यहां पर फेस्बूक को open करेंगे login करने के लिए बोलेगा आप login कर लीजी आप यहां पर जब इसको देखोगे तो आपको यहां पर यह option देखने को मिल जाएगा जिसमें हम अपनी वीडियो को देख सकते हैं तो आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी कि आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूने तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो